प्यारे छात्र छात्राओं, आज हम लोग हिंदी के वर्ग में उपस्थित हुए हैं। एक नए संकल्प, एक नई शुभकामना, एक नए उत्साह के साथ। हम लोग परीक्षा के बिल्कुल नज़दीक पहुँच चुके हैं। हम लोगों की तैयारी भी लगभग पूरी होने की स्थिति में है। तो इस तरह एक आध वर्षों से जो पढ़ने पढ़ाने का क्रम चलता आ रहा है, वह अब पूरा होने की स्थिति में है। तो इसी परीक्षा में अधिक से अधिकतम अंक प्राप्त करने की आकांक्षा के साथ, संकल्प के साथ हम आज पाठ शुरू कर रहे हैं। आज हम लोगों के पाठ का विषय है बातचीत। इसके साथ ही दीर्घोत्तरीय जो पाँच अंक का होता है, आप जानते हैं कि पाठ्यक्रम आपका आधा पाठ्यक्रम आपका बटा हुआ है एक अंक वाले वस्तुनिष्ठ से यानी ऑब्जेक्टिव से, और बाकी जो आधा है वह आधा बटा हुआ है गद्य और पद्य। पहले तो ये जान लीजिए कि गद्य और पद्य दोनों से आपको दीर्घ उत्तरीय यानी पाँच अंक का प्रश्न बनाना है, और तब फिर आपको लघुत्तरीय है, लघुत्तरीय में भी आपको दो दो अंक का बनाना है, ये गद्य से भी और काव्य से भी, और तब फिर व्याख्या लिखनी है, और इसके बाद आपको पत्र लेखन है, निबंध है और संक्षेपण है। तो इस तरह आपने विषयनिष्ठ प्रश्नों के भाग को जान लिया, जिसमें पहला भाग आपका निबंध होता है, दूसरा भाग पत्र लेखन का, तीसरा प्रश्न होता है व्याख्या का, चौथा प्रश्न चौथा प्रश्न आपको लघुत्तरीय का, और पांचवा प्रश्न दीर्घोत्तरीय का। इसमें ध्यान रहे कि प्रश्नों का क्रम बदल भी सकता है। जैसे पहला निबंध है तो दूसरा आपको कोई ज़रूरी नहीं है कि पत्र ही पूछ देगा, वह व्याख्या भी पूछ सकता है, तो दूसरे में व्याख्या को भी ले सकता है, तीसरा में पत्र। ये बोर्ड अपनी सुविधा के मुताबिक क्वेश्चन सेट करता है। तो अभी हम लोग दीर्घोत्तरीय गद्य पर बात करेंगे। आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि यह परीक्षा के लिए जो गेस है वह गेस में भी गेस है, अभी जो आप सुन रहे हैं। वैसे गेस पेपर को आपको देखना चाहिए और ये कह लीजिए कि आपको बहुत छोटे में गेस पेपर दिया गया है। बहुत सोच समझकर, बहुत सावधानी पूर्वक उसके क्वेश्चन को सेट किया गया है इस रूप में कि आपको परीक्षा में वो प्रश्न भी पूछे और आप उसको आसानी से याद कर परीक्षा में लिख भी सकें। इन सारी बातों को ध्यान में रखकर गेस पेपर तैयार किया जाता है। तो गेस पेपर आप हर हाल में देखेंगे, गेस पेपर की अच्छी तैयारी करेंगे और गेस पेपर की अच्छी तैयारी में आपको पढ़ने के साथ-साथ एक मॉडल सेट भी दिया जाता है, जिसमें प्रैक्टिस पेपर दिया जाता है, जिस प्रैक्टिस पेपर के आधार पर आपको तैयारी करनी है। तो अभी हम शुरू कर रहे हैं गद्य में दीर्घोत्तरीय प्रश्न, जिसमें आप ध्यान रखिए कि बातचीत हम लोगों के पाठ का पहला भाग है, तो बातचीत पाठ पर हमको ध्यान देना है, यानी बातचीत पाठ का सारांश, बातचीत पाठ की उपयोगिता, बातचीत पाठ का संदेश, उसके माध्यम से लेखक क्या कहना चाह रहा है। इसके साथ-साथ आपको लेखक के विषय में भी जानना है, लेकिन दीर्घोत्तरीय में आपको बातचीत पाठ का सारांश ध्यान में देना है कि बातचीत से क्या फ़ायदा होता है, कितने लोगों के बीच बातचीत करनी चाहिए और श्रेष्ठतम बातचीत कैसी है। आप यहाँ पर देख रहे हैं, बातचीत मनुष्य के भीतर के मवाद को व्यक्त करने का एक सुंदरतम माध्यम है। यह दो तीन लोगों के बीच की जाती है। अधिकतम अधिक उससे अधिक लोगों की बातचीत में एक अजीब प्रकार का छिपाव आ जाता है, एक तरह से राम रमौल की स्थिति हो जाती है। और सबसे श्रेष्ठ बातचीत होती है अपने आप से बात करना। अपने आप से जो हम बात करेंगे, आत्मचिंतन करेंगे, उस आत्मचिंतन में याद रखिए कि आप आनंद भी प्राप्त कर सकते हैं और ज्ञान भी प्राप्त कर सकते हैं। तो इन्हीं चीज़ों को इस बातचीत पाठ में पूरी तरह बताया गया है। और तब फिर आप दूसरे पाठ को देखें, इसका दूसरा पाठ है आपको उसने कहा था, बड़ी महत्वपूर्ण कहानी है चंद्रधर शर्मा गुलेरी की वह कहानी है उसने कहा था। इस कहानी के माध्यम से लेखक ने प्रथम विश्व युद्ध में भारतीय सैनिकों के योगदान और एक मासूम निर्मल प्रेम का चित्रण किया है, या यह कह सकते हैं कि भारत के युवकों के चरित्र को उसने कहा था कहानी के माध्यम से लेखक ने इस कलात्मकता के साथ स्पष्ट करने का प्रयास किया है कि यह कहानी आज भी मील का पत्थर बनी हुई है। दिखाया है कि एक युवक जो भोला भाला है वह प्रेम के लिए, और वह प्रेम निश्चल निर्मल गंगा जी के तरफ बिल्कुल पवित्र प्रेम के लिए, एकदम शुद्ध पवित्र प्रेम के लिए किस तरह कुर्बान हो जाता है। और साथ ही वह यह भी दिखाता है कि यहाँ का वीर सैनिक कितना शक्तिशाली होने के साथ ज्ञानवान भी होता है। इस कहानी का आरंभ होता है अमृतसर के भीड़ भरे बाजार से, जिसमें एक आठ साल का और बारह साल का लड़का लड़की मिलते हैं। आठ साल की लड़की है, बारह साल का लड़का है और दोनों मिलते हैं और वह उसका निश्चल निर्मल मिलन एक प्रेम का रूप धारण करता है। और 25 वर्षों के अंतराल के बाद प्रथम विश्व युद्ध का चित्रण किया गया है, जिसमें वह लड़का अब लहना सिंह नामक वीर सैनिक बन चुका है, राइफल सिख राइफल नंबर 77 का जमादार बन चुका है। और किस तरह सैनिकों का जीवन होता है, वह सैनिक जब यानी लहना सिंह जब अपने घर वापस होता है, उसके साथी बोधा सिंह भी आते हैं, वे सूबेदार हैं। और तब फिर उसके साथ वह उसके घर जाता है, वहाँ पर उस औरत को देखता है और वह औरत वास्तव में उसकी बचपन की प्रेमिका है, लेकिन भारतीय नारी की मर्यादा, भारतीय पुरुष की मर्यादा की रक्षा करते हुए वह औरत अपने पति और पुत्र की हिफाजत की मांग करती है और उसी मांग के पूर्ति में लहना सिंह अपने जीवन का अंत करता है। इसी तरह यह कहानी पूरी हो जाती है। यह कहानी पांच खंडों में बटी हुई है। तो इस तरह आपने जान लिया कि उसने कहा था कहानी वास्तव में प्रेम और बलिदान की कहानी है, प्रेम और युद्ध की कहानी है। और इस सबसे ऊपर उठकर कहिए कि यह कहानी वास्तव में भारतीय युवक के संस्कार की कहानी है। भारतीय युवक का आदर्श कैसा होता है या होना चाहिए, इसको दिखाने का प्रयास किया गया है इस कहानी। और विशेष तौर पर आप यहाँ पर देख रहे हैं कि आपको मॉडर्न एटम बम में पृष्ठ संख्या तीन पर आपको व्यवस्थित रूप से इसका उत्तर लिखा हुआ मिलेगा। इसको आप अच्छी तैयारी करेंगे, महत्वपूर्ण है। इसके बाद आप अगला आप देखिए अर्धनारीश्वर, जो दिनकर जी की रचना है या निबंध है, अर्धनारीश्वर पाठ। अर्धनारीश्वर पाठ दिनकर जी की रचना है। आप जानते हैं कि दिनकर जी बड़े कवि हुए, लेकिन यह भी जान लीजिए कि जितने बड़े वे कवि हुए उससे कम बड़े गद्यकार नहीं हैं। आप लोगों को अर्धनारीश्वर पाठ बता में स्पष्ट करने का प्रयास किया गया है कि आज के दौर में जो महिला सशक्तिकरण है उसके नाम पर जो स्त्री और पुरुषों को बांटा जा रहा है, उसके नाम पर जो तरह-तरह का एक विवाद खड़ा किया जा रहा है, उससे हटकर लेखक ने एक नए रूप में, मौलिक रूप में अर्धनारीश्वर पाठ में इस बात को रखने का प्रयास किया है। बताया है कि पुरुष वर्ग समाज में अपना एक अलग विशिष्ट स्थान बना के रखता है, वह जीवन के बाह्य क्षेत्र में काम कर रहा है, लेकिन औरतों का योगदान भी कम महत्वपूर्ण नहीं है। वैसे औरतें घर में रहती है, पुराने समय में चाहे वह जिस कारण से भी हो घर को चुन लिया, लेकिन आज के दौर में औरतें आगे बढ़ना चाहती है तो उसे बढ़ने का अवसर मिलना चाहिए। यदि दोनों मिलकर, अर्थात स्त्री और पुरुष दोनों मिलकर आगे बढ़ते हैं तो यह बहुत बड़ी उपलब्धि होगी, हमारे देश समाज के विकास में बड़ा योगदान होगा। हर एक पुरुष को अपने भीतर थोड़ा सा स्त्रैण गुण लेना चाहिए। स्त्रैण गुण का मतलब होता है प्रेम, दया, ममता, करुणा, इससे पुरुष वर्ग पूर्ण होगा और हर एक स्त्री को थोड़ा सा पुरुषत्व प्राप्त करना चाहिए। पुरुषत्व प्राप्त करने का मतलब हुआ कि बाहर काम करने की क्षमता, बाहर काम करने की जो क्षमता है, ठोस काम करने की जो क्षमता है, उस क्षमता को जीवन में उतारने का प्रयास औरतों को भी करना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से स्त्री और पुरुष दोनों एक दूसरे के काम में सहयोगी बन सकते हैं, देश समाज के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निर्वाह कर सकते हैं। तो इस तरह आपने अर्धनारीश्वर पाठ में देख लिया कि लेखक ने वर्तमान दौर में जो नारी सशक्तिकरण का दौर चला हुआ है, उस नारी सशक्तिकरण को ही एक मौलिक रूप में स्थापित करने का प्रयास किया है और कहा है कि महिलाओं को आगे बढ़ने की आवश्यकता है, हम सबों को उसे आगे बढ़ाने का प्रयास करना चाहिए, इससे हमारे देश समाज का बड़ा भला होगा। और विशेष में आप यहाँ पर देख रहे हैं कि मॉडर्न एटम बम में पृष्ठ संख्या चार पर आपको ये लिखा हुआ मिल जाएगा। अब इसके बाद आगे का पाठ आप देख लीजिए। रोज कहानी, यह आपको अज्ञेय रचित कहानी है। अज्ञेय का पूरा नाम सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। प्रयोगवाद के बहुत बड़े कवि हुए, बल्कि ये कह लीजिए सबसे बड़े कवि हुए। और उन्होंने गद्य भी बड़ी निपुणता के साथ लिखने का काम किया है। जैसे आपने दिनकर के विषय में जान लिया कि दिनकर जी जितने बड़े कवि हुए उससे तनिक भी कमज़ोर उनका गद्य नहीं है। इसी तरह अज्ञेय भी बड़े कवि हुए, बड़े कवि के रूप में लोकप्रिय हैं, लेकिन उनका गद्य भी कमज़ोर नहीं है। वे गद्य केवल दिखाने के लिए नहीं, हाथ आजमाने के लिए नहीं, बड़ी निपुणता से लिख पाए हैं और इस तरह उनका गद्य भी काफ़ी समृद्ध है। यहाँ पर आप रोज़ कहानी पढ़ रहे हैं, जिस रोज़ कहानी में लेखक ने मध्यम वर्गीय परिवार के जीवन की नीरसता को दिखाने का प्रयास किया है कि मध्यम वर्गीय परिवार किस तरह यंत्रवत जीवन जीने के लिए मजबूर दिखाई पड़ता है। इस कहानी में आप मालती और माहेश्वर की बात पढ़ेंगे, उस दोनों दंपति के जीवन की बात पढ़ेंगे, जीवन के रूप स्वरूप को देखेंगे कि महेश्वर किस तरह दिन रात एक डॉक्टर के धर्म के निर्वाह करने के चक्कर में अपने पारिवारिक जीवन का धर्म निर्वाह करने में सफल नहीं हो पाता है, पत्नी को दुलार प्यार देने में सफल नहीं हो पाता है, बच्चे को दुलार प्यार देने में सफल नहीं हो पाता है। परिणामतः अत्यंत भोली भाली मालती जो बचपन में बड़ी चंचल शोक थी, वह मालती एकदम नीरस हो जाती है। माहेश्वर तो यंत्रवत जीवन जीता ही है, नीरस जीवन जीता ही है, मालती भी उसी ढाल पर ढलकर पूर्णतः नीरस हो जाती है। इस तरह मध्यम वर्गीय जीवन की नीरसता को लेखक ने बड़ी कलात्मक ढंग से लोगों के सामने प्रस्तुत करने का प्रयास किया है। आप लोगों को पढ़ने के लिए दिया गया है। तो इस तरह आपने देख लिया कि मध्यम वर्गीय जीवन की नीरसता को इस कहानी के माध्यम से लेखक ने स्पष्ट करने का प्रयास किया है। और आप जैसे ऊपर कहा गया, विशेष रूप से देखने के लिए आप यहाँ पर देखिए, मॉडर्न एटम बम पृष्ठ संख्या पाँच पर इस प्रश्न का उत्तर इस रूप में लिखा हुआ है। आप लोग ईमानदारी से पढ़िएगा, इसको समझिएगा और परीक्षा की दृष्टि से ये सब काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस संदर्भ में एक चीज़ हमेशा याद रखिए कि आपको अत्यंत महत्वपूर्ण जो परीक्षा की दृष्टि से पाठ है वह तो बताया ही जा रहा है। गेस पेपर को के जितने सारे प्रश्न हैं वे सारे महत्वपूर्ण हैं, लेकिन उन सारे महत्वपूर्ण प्रश्नों में ये सब प्रश्न थोड़ा अधिक महत्वपूर्ण है, इसलिए आपको अलग से बता दिया जा रहा है। लेकिन और प्रश्नों को भी आप देखेंगे ज़रूरी है, क्योंकि गेस गेस होता है। कहीं उस समय इससे अभी जो बताया गया उससे मिस किया तो उस परिस्थिति में आपको कठिनाई हो जाएगी। इसीलिए गेस पेपर को आप ज़रूर देखिए, उसको देखकर आप तैयारी कीजिए, उससे संभावना है अधिक, क्योंकि उसको बहुत सोच समझकर तैयार किया गया है। तो आपने रोज़ कहानी को देख लिया। अब इसके बाद आप ओ सदानीरा पाठ को देखिए। जगदीश चंद्र माथुर की रचना है। ओ सदानीरा पाठ में ओ सदानीरा पाठ का जो सारांश है वह तो आप ध्यान में रखिए ही, उसमें अलग से भी प्रश्न पूछा जाता है।
जैसे यहाँ पर आपको दे दिया गांधी जी के शिक्षा संबंधी आदर्श क्या थे, ये आपको ओ सदानीरा पाठ से ही है। यहाँ ध्यान रहे कि ओ सदानीरा पाठ में लेखक ने गंगा किनारे, गंगा किनारे को सुधार लीजिए, गंडक किनारे, गंडक किनारे की प्रकृति संस्कृति को स्पष्ट करने का प्रयास किया है। यानी मिथिला क्षेत्र के अधिकांश भाग को लेखक ने स्पष्ट करने का प्रयास किया है। बताया है कि यहाँ की संस्कृति प्रकृति कैसी है। अतीत में यहाँ की संस्कृति बड़ी समुन्नत थी, यहाँ की नदियाँ सदा नीरा थी, इसी कारण गंडक को सदा नीरा कहा भी जाता है। सालों भर जल रहने वाली नदी थी, जिस नदी के जलधारा में लोग आने जाने का भी काम करते थे। वहाँ का जीवन बड़ा सुंदर खुशहाल था। इतना समुन्नत क्षेत्र धीरे धीरे बदहाल हुआ। आप जानते हैं कर्नाटवंशी राजा वहीं हुए, वहीं पर आकर बस गए। कर्नाटक के राजा थे और वहाँ पर आकर बस गए और बाद में चलकर गयासुद्दीन का शासन हुआ, यानी इस्लाम का शासन कायम हो गया इस क्षेत्र में। और बाद में चलकर ईसाई का शासन कायम हुआ, मतलब अंग्रेज का शासन कायम हुआ। अंग्रेजों ने शोषण की नीति को अपनाया, फूट डालो शासन करो की नीति को अपनाया, पूरे देश के लोगों का उसने शोषण किया और यह शोषण यहाँ भी किया। और उसी क्रम में नील की खेती का प्रसंग चला। नील की खेती करने के लिए अंग्रेजों ने दबाव डालना शुरू किया। उसके दबाव से ऊब कर राजकुमार शुक्ल ने गांधी जी को निजात दिलाने के लिए आमंत्रित किया। गांधी जी ने देखा, परखा, समझा और सोचा कि अंग्रेज को हम कितनों कहते रहेंगे अपनी शासन नीति में सुधार करने के लिए, ये अंग्रेज सुधरने वाला नहीं है। इस कारण हम यहाँ के लोगों को शिक्षित कर दें। यहाँ के लोग अंग्रेजों का अत्याचार इसलिए सह पा रहे हैं कि ये गरीब हैं, अशिक्षित हैं। यदि यहाँ के लोगों को शिक्षित कर दिया जाए, स्वावलंबी बना दिया जाए, स्वाभिमानी बना दिया जाए, तो उस परिस्थिति में अंग्रेज यहाँ के लोगों का शोषण नहीं कर पाएंगे। और इसी को ध्यान में रखकर गांधी जी ने वहाँ शिक्षा कार्यक्रम चलाया। अपने शिक्षा कार्यक्रम के अंतर्गत उन्होंने तीन विद्यालय की स्थापना की, जिस तीनों विद्यालयों का नाम आप यहाँ पर देखेंगे, बरहरवा विद्यालय, भितिहरवा विद्यालय और मधुबन विद्यालय। इस तीनों शिक्षा में सुधार के लिए चंपारण क्षेत्र के लोगों के चरित्र में परिवर्तन करने के लिए उन्होंने शिक्षा व्यवस्था कायम की और उसके लिए तीन विद्यालयों की स्थापना की और तीनों विद्यालय में बड़े योग्य, बड़े सदाचारी, चरित्रवान शिक्षकों को रखा गया, जो शिक्षक पढ़ाई के साथ-साथ लोगों में बुनियादी आवश्यकताओं की पूर्ति का ज्ञान देने का काम कर रहे थे। तो इस तरह आपने देख लिया कि गांधी जी का मानना था कि शिक्षा में सुधार के आधार पर हम नागरिकों के रूप स्वरूप में परिवर्तन कर सकते हैं, नागरिकों के जीवन में परिवर्तन कर सकते हैं। उन्होंने बुनियादी शिक्षा पर बल दिया कि बच्चों को बचपन से ही स्वावलंबी बनने का, चरित्रवान बनने का, परिश्रमी बनने का संदेश दिया जाना चाहिए। और उसी विद्यालय में एक विद्यालय के प्रधानाध्यापक पुंडलीक जी थे, जो पुंडलीक जी बड़े स्वाभिमानी चरित्रवान थे, जो एमन साहब जिसका धाक बहुत अधिक था, उनको भी उन्होंने चिताया नहीं। आदर देने में वे पीछे नहीं थे, लेकिन आदर देने का मतलब चाटुकारिता, ये उन्हें पसंद नहीं था। और एमन साहब जैसे कलेक्टर को भी उन्होंने केवल आदर देने का काम किया, चाटुकारिता का काम नहीं किया। इस तरह के चरित्रवान शिक्षक थे पुंडरीक जी। तो इस तरह आपने देख लिया भितिहरवा विद्यालय, बरहरवा विद्यालय और मधुबन विद्यालय। इसमें व्यवस्थित रूप से, विशेष रूप से जानने के लिए आपको पृष्ठ संख्या छः पर मॉडर्न एटम बम के पृष्ठ संख्या छः पर दिया गया है। इसको आप बढ़िया से पढ़कर तैयारी करेंगे। यहाँ पर जो बोला जाता है उतनी सारी बातें आपको ध्यान में रहेगी नहीं रहेगी, उन सारी बातों को आप समझ पाएंगे नहीं समझ पाएंगे, लेकिन इसको जो आप पढ़ेंगे वह बात अधिक समझ में आएगी। इसीलिए इसको भी ध्यान से पढ़ना समझना जरूरी है।
अब हम आगे देखते हैं जूठन पाठ को। जूठन वास्तव में आत्मकथा है। यहाँ पर कहानी लिख दी गई, कहानी जैसी बात है इसीलिए कहानी लिख दी गई, लेकिन जूठन पाठ आत्मकथा है। इसके लेखक का नाम ओम प्रकाश वाल्मीकि, और उन्होंने इस आत्मकथा के माध्यम से पुराने समय में दलित वर्ग के जीवन के दर्द को स्पष्ट करने का प्रयास किया। किस तरह दलितों के जीवन में पीड़ा थी, दर्द था, अपमान था, उपेक्षा थी पुराने समय में, इन सारी चीज़ों को अपने जीवन के माध्यम से उन्होंने स्पष्ट किया। कहा कि पढ़ने में, बचपन में पढ़ने के लिए जाते थे, शिक्षक पढ़ाई करने के बदले उससे सफाई करवाते थे। बाद में चलकर उसके परिवार के लोगों को मालिकों के यहाँ तरह तरह का काम करना पड़ता था। जारे में मवेशियों का घर साफ करना पड़ता था। जारे में उस गोबर को छूने में, उस मूत्र को छूने में ठंडा लगता था, बहुत कष्ट होता था। एवज में उसे बासी भोजन दिया जाता था, मोटा भोजन दिया जाता था, चोकर किस्म का बना, बनी हुई रोटी दिया जाता था। उन्हें कोई उत्सव इत्यादि में, शादी ब्याह श्राद्ध इत्यादि में जो भोज होता था, उस भोज में जूठन दिया जाता था। इस तरह उनका जीवन बड़ा ही घृणित जीवन था। इतना घृणित जीवन था जिस घृणित जीवन को याद कर लेखक का तन आज सिहर जाता है। आज लेखक के जीवन में बड़ा परिवर्तन आ गया। लेखक सरकारी नौकरी में है, उनके जीवन में सुधार आ गया। अब वे सभी व्यक्ति के तरह का जीवन जी रहे हैं, लेकिन पुरानी बातों को याद कर वे सिहर जाते हैं और ये कहते हैं कि आज भी कुछ ऐसे लोग हैं जिनको उस तरह का जीवन जीना पड़ता है। इस गरीब वर्ग के लोगों में, इस दलित वर्ग के लोगों में बहुत लोग ऐसे भी हैं जिनको इस तरह का जीवन जीना पड़ता है। तो इस जीवन में सुधार के बिना देश का सुधार संभव नहीं है। इसी को यहाँ पर इंगित करने का प्रयास किया है जूठन पाठ। और इसको आप व्यवस्थित रूप से पढ़ने के लिए मॉडर्न एटम बम पृष्ठ संख्या सात को आपको देखना है। इस तरह।
आपने इन सारे पाठों को देख लिया। इन सारे दीर्घ उत्तरीय पाठों को आपको ध्यान देना है, पढ़ना है और साथ-साथ मॉडर्न एटम बम के अन्य प्रश्नों को भी खूब बढ़िया से पढ़ जाना है। आशा है कि आप अच्छी तैयारी करेंगे। मॉडर्न एटम बम आपकी तैयारी में बड़ा सहायक होगा। बहुत दिनों से यह छात्रों के लिए बड़ा सहायक बना रहा है, इस साल भी बना रहेगा। आप लोग सिर्फ इसकी अच्छी तैयारी करेंगे। इसी के साथ आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। आशा है कि आप लोग परीक्षा में अच्छी तैयारी करके अच्छा अंक प्राप्त करेंगे। इसी शुभकामना के साथ आपको बहुत धन्यवाद।